क्या आपने कभी कोई क्यूट वीडियो देखी है? कहते हैं कि बच्चे भगवान का रूप होते हैं? मुझे तो ये बात बिल्कुल सच भी लगती है क्योंकि बच्चों के चेहरों पर जो मासूमिद बिखरी रहती है वो सच में किसी दिव्विता का ही एसास देती है बच्चों की ये खुबसूरत मुस्कुराहट भगवान का अनमोल तोफा ही तो है जो उसने हमें दिया है यू तो दुनिया का हर बच्चा बहुत खुबसूरत होता है मगर इस दुनिया में कुछ ऐसे भी बच्चे है जिनके चेहरे पर ये क्यूटनेस ओवरलोड़िड है आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया के टॉप टेन क्यूटेस किट्स की जिनकी खुबसूरती और मासूमित ने पूरी दुनिया को दीवाना बना रखा है और इतनी छोटी से उम्र में जिन्होंने शोरत की बुलंग्या चूली है आज का ये वीडियो काफी क्यूट है आप बस मेरे साथ लास तक बने रहिएगा 2014 में पैदा हुई ये बच्ची अमेरिका की शान है ये अभी से एक सक्सेस्फुल मॉडल और एक्टरिस बन गई है और इस सक्सेस का रीजन क्या है जी बिलकुल ये सुन्दर और प्यारा सा चेहरा इनकी आखे, चेहरे का आकार और बाल सब कुछ इतना पोफिक्ट है कि लगता है भगवान ने खुद अपने हाथों से इस बच्ची को बनाया होगा इन्हें लोग नौर्थ अमेरिका की सबसे खुबसूरत बच्ची कहते है इतनी छोटी सी उम्र में ही ये बच्ची Simplicity Patterns, The Children's Place और Kid Pick जैसे अमेरिका के बड़े बड़े ब्रैंड्स के साथ काम कर चुकी है इन्हें देख कर मशूर बार्बी डॉल की याद आती है ये बच्ची बिलकुल किसी गुडिया की तरह दिखती है जोडिन का उटेंशन मिलना शुरू हुआ सोशल मीडिया से जब उनकी मा ने उनके कुछ बहुत ही खुपसूरत फोटोस सोशल मीडिया पर अपलोड किये उसके बाद तो पूरी दुनिया की नजर इस लड़की पर टिक गई अभी से ये बच्ची चाइल्ड एक्टर्स के तौर पर काम कर रही है और खुप ऐसे चाप रही है इस बच्ची में दुनिया की कई अलग-अलग संस्कृतियों का मिक्शिर है यानि इस बच्ची के परिवार में इससे पहले जो पूरवज थे वो स्प्यानिश, अमारिकन्स और फिलिपीनोस रह चुके है अब अगर दुनिया के हर काउने से खुपसूरती बटोर कर इस बच्ची को बनाया गया है तो जाहिर सी बात है इस बच्ची की खुपसूरती पूरी दुनिया को तो अट्राक्ट करेगी ही इस बच्ची को बच्चपन से ही फोटो खिचवाने का बहुत शौक रहा है और इसी शौक के चलते केवल तीन साल की उम्र में ही इन्होंने मौडलिंग की दुनिया में कदम रख दिया अपनी कमाल की खूपसूरती और फोटोजेनिक लुक्स के चलते मॉडलिंग की दुनिया में आग लगाने में लेनिया को ज्यादा वक्त नहीं लगा कैमरा के सामने इतने सहज अंदाज से खुद को पेश करने की इनकी कमाल की काबिलियत इन्हें बाकी की दुनिया से अलग और स्पेशल बनाती है लेनिया, गेस और मिलेफिसिंट टॉइस जैसे बड़े ब्रैंड्स के लिए भी काम कर चुकी है इतना ही नहीं स्वेडिश म्यूजिक कंपोजर एंड डीजे अभीची के एक म्यूजिक फीडियो में बतौर चाइल एक्टरिस ये अक्टिंग की दुनिया में भी अपने हाथ आजमा चुकी है 2009 में अमेरिका में जन्मी इस बच्ची की मासुमित में वो कमाल का जादू है जो आपको बांध लेगा इस बच्ची को भी वर्ल्ड वाइड फिर्म दिलाने का क्रेडिट सोशल मीडिया को ही जाता है आज की तारीख में इस बच्चे के इंस्साग्राम अकाउंट पर लाखो फॉलोर्स है हेली ने साल 2012 में यानी महस तीन साल की उम्र में ही बेवी मॉडल के तौर पर काम करना शुरू कर दिया था और मॉट्स और AT&T जैसे बड़े ब्रैंड्स के लिए नैशनल अड़र्टीजमेंट में नजर आने लगी थी हेली वास्क्वेस की खुबसूर्ती और इनोसिन लुक्स का ही नतीजा था कि इन्हें पूरे अमेरिका में जबरदस्थ फैन फोलोईंग मिली वे बहुत ही जल्द सेलिब्रिटी बन गई और अलग-अलग टीवी शोज में बतोर गेस जाने लगी इतना ही नहीं उन्होंने न्यू यॉक फैशन वीक में रैम पर वाक करके भी अपने अंदास और मासूमित से पूरी दुनिया का दिल जीत लिया था अगर आप भी इस प्यारी सी बच्ची को पसंद करने लगे है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा वाव इस बच्ची को देखने के बाद और कुछ देखने की मेरी ख्वाईश नहीं रह गई है जरा इसका चेहरा तो देखिए क्यूटनेस ओवरलोडेड लगता है कुदरत ने ये नए नक्ष बहुती फुरसत में बनाए है इससे परफिक्ट और क्या हो सकता है भला 16th May 2008 को साउथ कोरिया में जन्मी ये बच्ची चाइल्ड मॉडल और टीवी चाइल्ड आक्टरिस है जिसने अपनी खुबसूरती और टैलेंड के दम पर पूरी दुन्या को हैरत में डाल रखा है और टीवी सीरीज हेलो बेबी में इन्हें देख कर तो दुन्या इनके पीछे पागल हो गई है इन्हें एश्या की सबसे खुबसूरत बच्ची होने का भी खिताब मल चुका है लॉरेन, औरा किर्ड्स, मिनी जारू और मिनी मी जैसे ग्लोबल ब्रैंड्स का भी चेहरा रह चुकी है और इसके अलावा जिम बोरी जैसी कई सारी कंप्रीज को भी इंडॉर्स कर चुकी है कोरियन मा और केनेडियन पिता की ये बच्ची दुन्या की दो अलग सब्विताओं के मिक्शर का सबसे खुबसूरत एक्जाम्पल है अगर आप इतने खुबसूरत, इतने क्यूट, इतने मासूम और इतने टैलेंटिड हो सकते हैं तो फिर आपको शौरत के सबसे उचे मुकाम पर पहुचने से कोई नहीं रोक सकता एक लाइक लॉरेन के लिए तो बनता है यार अब जरा इस ब्यूटी सेंसेशन को देखिए क्या कोई बच्ची इतनी खुबसूरत भी हो सकती है 2010 में सेंट पीटर्जबर्ग, रशिया में जन्मी अना पवागा को रशिया की सबसे खुबसूरत बच्ची माना जाता है और ऐसा क्यों है वो तो आप ये तस्वीरे देख कर समझ ही गए होंगे एना केवल 3 साल की थी जब वो मॉडलिंग की दुनिया से जुड़ी और उनकी प्रेजन्स ने मॉडलिंग वर्ड में वो रोश्नी की है कि दुनिया सालों तक याद रखेगी बिलकुल गुडिया की तरह दिखने वाली इस बच्ची की जो ग्रे ग्रीन आखे है इनके नशे में पूरा रश्या जूमता है मॉडलिंग के अलावा ये कई टीवी सीरियल्स, आड मूवीज और म्यूजिक अलबम्स की वीडियो क्लिप्स में भी काम कर चुकी है मॉडलिंग की ही तरह आक्टिंग के करियर में भी इनका ग्राफ लगतार उचा ही चला जा रहा है रश्या की इस मासूम सुन्दरता पर मेरा तो दिल आ गया है आपका विकेट अब तक गिरा या नही हाई, कितना प्यारा चेहरा है और ये नीली आँखे इन्हें देखने के लिए तो कोई राजा दुनिया भर की हुकूमत लुटा सकता है सच मुझ इस लड़की की इन सपनीली नीली आँखों में कोई जादू है ये एक रश्यन चाइल्ड मॉडल है जिनका जन 10 जुलाय 2011 को रश्या की राजधानी मॉस्को में हुआ था इस बच्ची की मा कहती है कि जब ये पैदा हुई थी तभी सेलिब्रिटी बन गई थी क्यूंकि इसकी एक खुबसूरत नीली आँखे हर किसी को ट्रैट करती थी हर कोई बच्ची को पल भर के लिए निहारना चाहता था एक तो ये नीली आँखे और उपर से इतना इनोसिंट और प्यारा सा चेहरा देख कर कौन ऐसा पत्थर दिल होगा जो पिघलना जाए इस बच्ची को वर्ल्ड वाइड फेम मिला इंस्टेग्राम से जब इनकी मा ने इनके कुछ बहुत ही खुबसूरत फोटोस इंस्टेग्राम पर अपलोड किये आज तो हालत ये है कि इस बच्ची के इंस्टेग्राम पर लाखो फॉलोवर्स है जब इतनी खुबसूरत है और फेमस भी हो चुकी है तो बिजनिस वर्ल्ड में तो तहल का मचना ही था बस फिर क्या था बच्ची मॉडलिंग की दुनिया में आ गई और अब तक चाइल्ड क्लोधिंग के बहुत से ब्रैंड्स में नजर आ चुकी है अनेस्टेसिया ने अमारीको और किसा बियानो जैसी बड़ी कंपनीज के लिए भी काम किया है और इतनी छोटी सी उम्र में आज शोहरत के उस मुकाम पर बैठी है जहां लोग पूरी जिन्दगी मेनत करके भी नहीं पोच पाते अब जरा इस प्यारी सी गोल मटोल बच्ची पर गौल फरमाईए इसे देखकर मुझे तो रजगुल्ले याद आ रहे है इसके इतने प्यारे गाल देखकर दिल कर रहा है कि काश मेरी बीटी भी इसतनी प्यारी पैदा हो जाए ओ नो याद आया अपनी तब तक शादी भी नहीं हुई Anyways, August 2015 में अमेरिका में जन्मी एक खुबसूरत गुडिया किसी सेलेब्रिटी से कम नहीं है इतनी छोटी सी उमर में ही ये मॉडलिंग की दुनिया का एक बड़ा चेहरा बन गई है इन्हें चिल्डरिन्स क्लोधिंग के कई व्रैंड्स के अडवर्टीजमेंट में देखा जा चुका है अमेरिका में तो ये भी माना जाता है कि ग्रेली में से खुबसूरत बच्ची दुनिया में कोई दूसरी हो ही नहीं सकती ग्रेली के पिता लैंस मूर एक फॉर्मर अमेरिकन फुटबॉल प्लेयर रह चुके है और फील्ड में करिश्मे करने के अलावा उन्होंने फील्ड के बाहर ग्रेली में नाम का भी एक करिश्मा किया है ये बच्ची बिल्कुल अपनी मा केसी ट्रियोनी पर गई है और लगता है ये कमाल की खुपसूरती इन्हें अपनी मा से ही मिली है अगर आपको भी अमारिकन डॉल पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर अपनी सहमती दर्स करवा सकते हैं आप 27 December 2005 को जनम लेने वाली एक खुपसूरत बच्ची भी रशिया से तालुक रखती है इनका जनम मॉस्को में हुआ था क्रिस्टीना की पिता रसलन पीमिनौ भी एक बहुत फेमस फुटबॉलर रह चुके है लेकिन उनकी जनलगी की सबसे बड़ी जीत उनकी ये प्यारी बिटिया ही है और इस खुपसूरत क्रियेशन में उनकी वाइफ ग्लाइसीरिया को भी फुल क्रेडिट जाता है महस तीन साल की उम्र में ही इनके मॉडलिंग करियर की शुरुवात हो गई थी और उसके बाद तो ये सफलता की कई आयाम छूती चली गई राडा, बर्बेरी, रोबर्टो कवाली, डॉल्चे अन गबाना और अर्मानी जरसे बड़े बड़े फैशन हाउसे इनके साथ काम करने का सौभाग ये प्राप्त कर चुके है वैसे भी इतनी खुबसूरत आँखे हो और इतना प्यारा चेहरा हो तो फैशन वर्ड और फिल्म इंडस्ट्री के बड़े लोगों की नजरों में आपका आना तो लगबग तय ही होता है इनकी मा चाहती थी कि इस चमक धमक भरी दुनिया की वजह से कहीं वो अपना बचपन ना खो दे इसलिए उन्होंने क्रिस्टीना को वो सारे मौके दिये जिससे वो अपने बचपन का लुथ उठा सके जैसे उन्होंने अपनी दोस्तों के साथ रुदिमिक जिमनास्टिक्स की ट्रेनिंग के भी मज़े लिये है अगर आप भी क्रिस्टीना की प्यारी सी आँखों के जादू में खो गए हो तो वीडियो पर लाइक कर दीजेगा नमबर टू आनस्टेसिया बेजरुकोवा लीजिये अगली खूपसूर्ती भी आती है रशिया से जैन्वरी फिफ्थ 2004 को जन्मी आनस्टेसिया बचपन से ही बहुत टैलेंटिड थी और इस कमाल की खूपसूर्ती ने उनके टैलेंट में चार चान लगा दिये उन्होंने बहुती छोटी उम्र में मौडलिंग करना शुरू कर दिया था और 10 साल की होने तक तो वो इंटरनाशनल फैशन वर्ल्ड में एक बड़ा नाम बन चुकी थी वो मौशीनो, बेनिटन और पिंको जैसी बड़ी ब्रैंड्स के साथ फोटो शूट का हिस्सा रह चुकी है साल 2015 में फिल्म दमिल्की वे से उन्होंने अक्टिंग की दुनिया में भी कदम रख दिया और इसके बाद तो फिल्मेकर्स की लाइन लग गई उनके पीछे तैमूर अली खान का नाम नहीं आएगा तो बड़ी नाइनसाफी हो जाएगी एक ऐसा बच्चा जिसके जन्म के साथ ही उसके नाम को लेकर कॉंट्रोवर्सी शुरू हो गई हो वो किसी भी मायने में कॉमन किट तो हो ही नहीं सकता पटोदी खानदान का वारिस और सैफ अली खान और करीना कपूर का बेटा तैमूर बॉर्ण सेलिब्रिटी है 20 डिसेंबर 2016 को जन्में तैमूर की क्यूटनेस का मुकाबला बॉलिवुड या भारत तो क्या दुनिया के किसी और बच्चे से नहीं किया जा सकता तैमूर की मुस्कुराहट और चेहरे की मासूमित अकसर सोशल मीडिया पर तूफान मचाती रहती है सेलिब्रिटी किड होने की वज़े से तैमूर अकसर लायम लाइट में रहता है और न्यूस चैनल्स की हेडलाइन्स बना रहता है खैर बच्चे के मम्मी पापा उसकी प्राइविसी का पूरा ख्याल रखते है और अभी उनका पूरा फोकस तैमूर के लिए ऐसा माहोल तयार करने पर है जहां वो अपना बच्वन खुल कर इंजॉय कर सके इतनी छोटी से उम्र में लुक्स, फैशन और स्टाइल को लेकर सोशल मीडिया का माहोल गर्म रखने वाला ये बच्चा जब बड़ा होगा तो क्या क्या कारनामे करेगा ये तो वक्त ही बताएगा और पहले नंबर पर आती है इरान की बेबी जो सचमुच एक डॉल है इसे देखिये तो जरा लगता है पूरी कायनात की खुपसूरती इस मासूम मुस्कुराहट में जलक रही है ये बच्ची सचमुच कुदरत का करिश्मा है जो इस बच्ची को एक बार देख ले उसका मन इसे बार बार देखने का करेगा क्या करे इस प्यारे से मासूम चेहरे से नजर ही नहीं हटती जैनुरी 10 ट्विटी सिक्स्टीन में इरान में जन्मी बच्ची इन दिनों नई इंटेनेट सेंसेशन बन कर उभरी है जब लग्दाक के MP ने अपने ट्विटर अकाउंट से इस बच्ची के एक वीडियो पोस्ट की उसके बाद तो पूरा भारत इस बच्ची के अडॉरेबल लुक्स का दीवाना हो गया बिना किसी डाउट के आना हीटा दुनिया की सबसे खूपसूरत बच्ची है दुनिया के सबसे क्यूट बच्चों की क्यूटनेस और खूपसूरती से भरपूर ये वीडियो बस यही तक था उमीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दे और कॉमेंट में बताए किस लिस्ट में किस बच्चे की क्यूटनेस आपको सबसे ज्यादा पसंद आई इसके अलावा अगर आपके दिमाग में कोई और फेमस और क्यूट बच्चा है तो आप कॉमेंट में उनका नाम मुझे सजेस्ट कर सकते है और अगर आपने अभी तक हमारे चनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो तुरंत कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए